दोस्तों आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों ये बात सच है कि 15 से 18 वर्ष की लड़कियां लड़कों की ओर सबसे ज़्यादा आकर्षित होती हैं। यानी कि इसे इस तरह से भी कह सकते हैं कि 15 से 18 वर्ष के लड़के लड़कियों को प्यार का कीड़ा सबसे ज़्यादा परेशान करता है। इतना ही नहीं, इस उम्र के लड़के लड़कियां प्यार के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं, क्योंकि इस उम्र के अक्सर लड़के लड़कियों को सिक्के का सिर्फ एक पहलू ही दिखाई देता है और वे उसे ही सच मान लेते हैं। चलो बताते हैं। दोस्तों यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पर क्लिक करें। नंबर 1, दोस्तों ये बात सच है कि 15 से 18 वर्ष की उम्र के लड़के लड़कियां एक दूसरे की ओर सबसे ज्यादा आकर्षित होते हैं, किंतु इस उम्र का लगाव काफी हद तक निस्वार्थ होता है, क्योंकि इस उम्र के अक्सर लड़के लड़कियों के मन में सिर्फ प्यार की लहरें ही उठ रही होती हैं। लेकिन जैसे जैसे उम्र 20 के पार हो जाती है तो अक्सर लड़के लड़कियां प्यार को अपनी शारीरिक इच्छाओं का जरिया बना लेते हैं। खैर कुछ लड़के लड़कियां ऐसे भी होते हैं जो अपने प्रेमी प्रेमिका से सच्चा प्यार करते हैं, यानी कि उन्हें शारीरिक इच्छाओं की पूर्ति से कोई मतलब नहीं होता। वहीं इनमें कुछ लड़के लड़कियां ऐसे होते हैं जो एक दूसरे से प्यार भी करते हैं और एक दूसरे से अपनी इच्छाओं की पूर्ति भी करते हैं। सेकंड नंबर, दोस्तों कहते हैं कि प्यार एक झलक में हो जाता है, किंतु ये सच नहीं है, क्योंकि एक झलक में जो होता है उसे प्यार नहीं आकर्षण कहते हैं। दोस्तों विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण किस पेप्टिन नामक हार्मोन के कारण होता है जो मानव मस्तिष्क में पाया जाता है। इस हार्मोन की वजह से इंसान एक दूसरे के प्रति आकर्षित होते हैं। इतना ही नहीं, इसी हार्मोन्स के कारण इंसान में शारीरिक इच्छाएं भी जागृत होती हैं। थर्ड नंबर, दोस्तों किशोर किशोरियों का एक दूसरे के प्रति शारीरिक और भावनात्मक आकर्षण उनके व्यक्तित्व विकास की अत्यंत सामान्य प्रक्रिया होती है। अगर इस आकर्षण को सही दिशा ना मिले तो किशोर किशोरियों का संपूर्ण व्यक्तित्व बिखर सकता है। इसके अलावा किशोरा अवस्था में होने वाले हार्मोन परिवर्तन, जिसकी वजह से कम उम्र के लड़के लड़कियां शारीरिक और भावनात्मक बदलाव से होकर गुजरते हैं। इतना ही नहीं, हार्मोनल परिवर्तन के कारण एक दूसरे के बारे में जानने की ज्यादा से ज्यादा जिज्ञासा रहती है और उनमें शारीरिक फीलिंग्स का विकास होता है। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।